फ्रेंड्स, अब आज हम लोग देखेंगे गवर्नर जनरल के टाइम पीरियड का एक क्वेश्चन आपका मोस्टली आता है कि किस गवर्नर जनरल के टाइम पीरियड में कौन सा इवेंट हुआ था। इफ़ अगर हम लोग क्या करेंगे, डेट्स को याद कर लेते हैं तो फिर होता क्या है कि हम आसानी से उस क्वेश्चन को करके ले जाते हैं। जो क्वेश्चन बेसिकली कभी कभी पूछ लेता है कि सती प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के टाइम पीरियड में हुआ या ठगी प्रथा का अंत कब हुआ, किस गवर्नर जनरल के टाइम पीरियड में हुआ। तो हम देखेंगे इन गवर्नर जनरल के क्रम में हम सबसे पहले बंगाल के गवर्नर देखेंगे, फिर उसके बाद हम बंगाल के गवर्नर जनरल देखेंगे और फिर हम देखेंगे भारत के गवर्नर जनरल, फिर भारत के वायसराय। ये आपका जो, जो चार प्रकार के बेसिकली हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अंतर्गत हम बेसिकली जो क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में आते हैं वो किस तरीके से आते हैं, उनका नेचर हम समझेंगे और इन क्वेश्चंस को करना हमें कैसे है। देखिए डेट्स मैं बोलूँगा बट आप एक क्रम में क्या करेंगे, डेट्स को इवेंट से तैयार करने का प्रयास करिएगा, ठीक है। अभी मैं बताऊंगा आपको किस तरीके से आपको चीज़ें तैयार करनी है। हम बंगाल के गवर्नर देखेंगे। बंगाल के गवर्नर के क्रम में अगर देखें तो पहला आपका आएगा लॉर्ड क्लाइव, जो सेवनटीन फिफ्टी सेवन से सेवनटीन सिक्सटी के दौर में रहा। वेंसिटार्ट की बात करें तो सेवनटीन सिक्सटी से सेवनटीन सिक्सटी फाइव के बीच में। लॉर्ड क्लाइव की बात करें तो सेवनटीन सिक्सटी फाइव से सेवनटीन सिक्सटी सेवन के बीच में। वेरलस्ट की बात करें तो ये सेवनटीन सिक्सटी सेवन से सेवनटीन सिक्सटी नाइन के बीच में। कर्टियस की बात करें सेवनटीन सिक्सटी नाइन से सेवनटीन सेवेंटी टू। वॉरेन हेस्टिंग्स की बात करें तो सेवनटीन सेवेंटी टू से सेवनटीन सेवेंटी फोर के बीच में। ये आपके जो हैं ये बंगाल के बेसिकली ओनली, इनको अगर हम देखेंगे तो ये बंगाल के क्या बनेंगे, याद रखिएगा, ये यहाँ बंगाल के क्या होंगे, गवर्नर होंगे ओनली, ठीक है, बीजी। अगर हम बात करें इतिहास में बंगाल के गवर्नर जनरल की, अब हम देखिए बंगाल के क्या देखेंगे, बंगाल के गवर्नर जनरल देखेंगे, ठीक है। तो बंगाल के गवर्नर जनरल के क्रम में अगर हम देखेंगे तो पहला वॉरेन हेस्टिंग्स आएगा 1774 से 1785 के बीच में। फिर सर जॉन मैकफर्सन है, ये आपके बेसिकली 1785 से 1786 के बीच में आएंगे। लॉर्ड कॉर्नवालिस 1786 से 1793। अब जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है एग्जामिनर कि परमानेंट सेटलमेंट कौन लेके आया, तो परमानेंट सेटलमेंट कब आया अगर ये डेट पूछ लेता है तो आपको पता होगा अगर कि भाई लॉर्ड कॉर्नवालिस 1793 के बीच तक रहा है, ठीक है। और ये कब से चालू हुआ है, 1786 से, ठीक है, ये इसका टाइम पीरियड है। तो आप क्वेश्चंस को करके ले जाएंगे, क्यों? क्योंकि आपको पता है भाई लॉर्ड कॉर्नवालिस का टाइम पीरियड ही सेवनटीन नाइन्टी थ्री के बीच में है, सेवनटीन नाइन्टी थ्री में ही परमानेंट सेटलमेंट आ रहा है, तो इस यही इसका फाउंडर हो गया। अब पुलिस रिफॉर्म जितने भी हुए हैं ना इस टाइम पीरियड में आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि पुलिस रिफॉर्म का जनक कहते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस को, तो इस तरीके से हम क्वेश्चंस को कर लेंगे। फिर सर जॉन सोर की बात करें 1793 से नाइन्टी एट के बीच में। Sir John, sir a Clark ये स्थानापन्न थे सेवनटीन नाइन्टी एट के बीच में। रिचर्ड वेल, वेल्जली जो है ये आपके सेवनटीन नाइन्टी एट से सेवनटीन नाइन्टी एट से लेकर के एटीन जीरो फाइव के बीच में। फिर देखिए आपका लिखा हुआ है कॉर्नवालिस, दूसरा शासनकाल है इसका, यानी एक बार ये बन चुका था कॉर्नवालिस सेवनटीन नाइन्टी थ्री और सेवनटीन नाइन्टी सिक्स से सेवनटीन नाइन्टी थ्री के बीच में। उसके बाद दूसरा इसने कार्यकाल अपना देखा है एटीन जीरो फाइव में। याद रखिएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है ये बेसिकली इम्पोर्टेंट है, पुलिस व्यवस्था का जनक कहलाता है भारत में। और फिर उसके बाद आएंगे सर जॉन बार्लो, ये आपके एटीन जीरो फाइव से एटीन जीरो सेवन के बीच में है। अर्ल ऑफ मिंटो ये आपके नाइनटी एटीन जीरो सेवन से थर्टीन के बीच में है। अब देखिए शिक्षा सुधार वाला जो आपका अधिनियम है एटीन थर्टी थर्टीन का, ये इसके टाइम पीरियड में आ रहा है। फिर आपका देखिए of Hastings, Marquess of Hastings, ये आपका सेवनटीन थर्टी एटीन थर्टीन से एटीन ट्वेंटी थ्री के बीच में। जॉन एडम्स जो है एटीन ट्वेंटी थ्री, लॉर्ड एमहर्स्ट जो हैं ये बेसिकली एटीन ट्वेंटी थ्री से एटीन ट्वेंटी एट के बीच में आ रहे हैं। फिर देखिए विलियम बटरवर्थ बेली, ये जो है एटीन ट्वेंटी एट के बीच में। लॉर्ड विलियम बैंटिंग, इनका टाइम पीरियड याद रखिएगा एटीन ट्वेंटी एट से एटीन थर्टी थ्री। अब जैसे एटीन ट्वेंटी नाइन में आप देखते हैं क्या आ रहा है, प्रोहिबिशन ऑफ सती एक्ट। तो अब आप देख लेना प्रोहिबिशन ऑफ सती, सती व्यवस्था का अंत लॉर्ड विलियम बैंटिंग की मदद से राजा राम मोहन रॉय करेंगे, R R Raja Ram Mohan Roy, R R M R, ये करेंगे बेसिकली मिल करके विलियम बैंटिंग की हेल्प से। तो ऐसे क्वेश्चन जब आप आएंगे तो आप समझ लेंगे कि देखिए लॉर्ड विलियम बैंटिंग जो है अब बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल हैं और लॉर्ड विलियम बेंटिंक ही भारत के प्रथम गवर्नर जनरल हैं। तो भारत का यानी इंडिया का फर्स्ट गवर्नर जनरल जो है वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक को बनाया जा रहा है और अंतिम बंगाल का गवर्नर जनरल कौन है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक है। तो आप याद रखिएगा इस पॉइंट को। फिर देखते हैं हम यहाँ पे कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो है 1828 से 1835 के बीच में। चार्ल्स मेटकॉफ की बात करें 1835 से 18, ये जो कार्यवाहक के रूप में थे 1836 के बीच में। और आपको पता है इनको इंडियन प्रेस का मुक्तिदाता कहते हैं, आप याद रखिएगा इनको इंडियन प्रेस का मुक्तिदाता कहते हैं। ये देखिए ये क्वेश्चंस आपको समझ में आएंगे जब आप चीज़ों को पढ़ेंगे। लॉर्ड ऑकलैंड की बात करें 36 से फोर्टी टू के बीच में है। फिर लॉर्ड एलनबरो 1842 से 1845 के बीच के हैं। फिर लॉर्ड हार्डिंग की बात करें तो 1844 से 1848 के बीच में। लॉर्ड डलहौजी की बात करें 1848 से 1856। अब याद रखिएगा लॉर्ड डलहौजी के टाइम पीरियड में आप देख रहे हैं आपकी पहली जो है रेलवे डाली जा रही है 1853 के बीच में, तो ये इसी के अंतर्गत आ जाएगा। अठारह सौ छप्पन में ही आपका जो विडो री मैरिज एक्ट आ रहा है, विडो री मैरिज एक्ट आ रहा है ईश्वर चंद्र विद्यासागर की मदद से। तो ये एक्ट भी इन्हीं के टाइम पीरियड में पास हो रहा है। तो आप देखेंगे ना, जब आप टाइम पीरियड याद रखेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके आसानी से बन जाते हैं। एंड आफ्टर that हम देखेंगे इंडियाज वायसराय। अगर बात करें लॉर्ड विलियम जो लॉर्ड कैनिंग है, ये भारत का प्रथम वायसराय है और अंतिम गवर्नर जनरल भी था यही लॉर्ड विलियम बैंटिंग। अगर बात करें अठारह सौ छप्पन में बैठा, अठारह सौ बासठ तक का इसका टाइम पीरियड है। अब आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा, बताइए भैया फर्स्ट जो आपका एटीन फिफ्टी सेवन का रिवोल्ट है वो उस समय भारत का जो है वायसराय कौन था? Then the answer, viceroy नहीं गवर्नर जनरल, then आप आंसर देंगे लॉर्ड कैनिंग को। ठीक, लॉर्ड कैनिंग को ही 1858 में बुलाया गया था। ठीक है, 1858 में लॉर्ड कैनिंग को बुलाया गया, इंग्लैंड में महारानी, महारानी विक्टोरिया ने इनकी क्लास ली और इन्हीं को ही जो है वापस जो है भेज दिया जाता है भारत में एज अ जो है आपके वायसराय के रूप में। तो प्रथम वायसराय के रूप में ये अपना दर्जा लेगा। ठीक है, याद रखिएगा। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और इस आगे बढ़ने के क्रम में चीज़ों को देखेंगे। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है लॉर्ड एल्गिन। लॉर्ड एल्गिन का जो टाइम पीरियड है 1862 से 1863, लॉर्ड लॉरेंस का 1864 से 1869, लॉर्ड मेयो का टाइम पीरियड जो है 1869 से 1872। याद रखिएगा 1872 ये वही दौर है जब भारत में पहला लॉर्ड मेयो के टाइम पीरियड में, मेयो के टाइम पीरियड में बड़े सारे, बहुत सारे मेयो कॉलेज खोले गए। साथ में लॉर्ड मेयो के टाइम पीरियड में ही पहला जो है सेंसस हो रहा है भारत का। याद रखिएगा प्रथम जनगणना हो रही है सेवनटीन सेवन, एटीन सेवेंटी टू के बीच में, है ना। आप देखिए यहाँ पे लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक हैं 1872 से 76 में, लिटन का आप याद रखिएगा 1876 में आया है ये बंदा, ठीक है, 1876 में, तो याद रखिएगा 1876 में आया ये बंदा और ये आपका 1880 तक रहते हैं। ठीक है, अभी देखिए इनके बारे में अगर बात करें लॉर्ड लिटन के बारे में, आप जानते हैं वर्नाकुलर प्रेस एक्ट इन्हीं के टाइम पीरियड में आया, 78 में आया था, ठीक है, 1878 में, और इसको हटाने का काम किया है किसने, रिपन ने। तो देखिए इसके बाद जस्ट रिपन आ जाएंगे, 1880 से लेकर के इनका टाइम पीरियड रहेगा 1884 के बीच में। याद रखिएगा लॉर्ड रिपन सबसे मैग्नानिमस, अगर हम बात करें भारत का सबसे उदारवादी, उदारवादी बोले तो मैग्नानिमस बोलते हैं इसको इंग्लिश में, सबसे मैग्नानिमस जो आपका है ये कौन है आपका, सबसे उदारवादी कौन है, याद रखिएगा सबसे उदारवादी आपका होगा जो है आपका बेसिकली उसका नाम क्या होगा, याद रखिएगा जो सबसे उदारवादी है वो है लॉर्ड रिपन। अगर लॉर्ड रिपन की बात करें क्लास तो याद रखिएगा ये जो लॉर्ड रिपन है ये 1882 में इन्हीं के टाइम पीरियड में, याद रखना अठारह सौ बयासी में, और क्या होता है, और एक अठारह सौ तिरासी। तो ये देखिए इल्बर्ट बिल इनके टाइम पीरियड में आ रहा है, एक तो लॉर्ड रिपन के बारे में, और लॉर्ड रिपन को ही स्थानीय स्वशासन का पिता, स्थानीय स्वशासन, स्वशासन का पिता कहा जाता है। याद रखिएगा, स्थानीय स्वशासन का पिता, और या इसी को हम लोग इंग्लिश में बोल सकते हैं स्थानीय स्वशासन को, ये लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के फादर कहे जाते हैं, ठीक है। इंडिया में लॉर्ड रिपन सर को हम कहते हैं, ठीक है। लॉर्ड रिपन मैग्नानिमस हैं और ये बेसिकली इन्हीं के टाइम पीरियड में एनुअल बेस पर, जो पहले एनुअल बेस पर करवा रहे थे कौन, जो है आपके बेसिकली मेयो सर ने कराया था, बट जब रिपन आए तो इन्होंने इसको क्या कर दिया, पर टेन ईयर बेस पे, प्रत्येक दस साल के बाद पर एक स्थायी रूप से इन्होंने रिपन ने क्या करी थी, सेंसस कराना चालू किया था। लॉर्ड डफरिन के टाइम पीरियड में आपको पता है बंगाल का जो है विभाजन होता है, सॉरी लॉर्ड डफरिन के टाइम पीरियड में देखिए एटीन एट्टी फोर से एट्टी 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 एट तक का है, तो आप जानते हैं ट्वेंटी एट दिसंबर आपका एटीन एट्टी फाइव में बनी थी क्या, आई एन सी बनी थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जब बन रही थी तो उस समय जो आपका गवर्नर था, सॉरी वायसराय जो था भारत का, वो कौन था, लॉर्ड डफरिन थे। तो याद रखिएगा लॉर्ड डफरिन। और आप जानते हैं ये कथन था बाला जो है आपके बाल गंगाधर तिलक का, इवन लाला लाजपत राय ने शायद कहा था, हाँ लाला लाजपत राय ने एक कथन कहा था कि जो आईएनसी है वो लॉर्ड डफरिन के खुराफात दिमाग की देन है। तो याद रखिएगा इस चीज़ को। फिर लॉर्ड लैंसडाउन आएंगे, फिर लॉर्ड एल्गिन सेकंड आएंगे, फिर लॉर्ड कर्जन आएंगे। देखिए लॉर्ड कर्जन जो है ये बेसिकली 1899 से नाइनटीन जीरो फाइव, और आप जान रहे हैं एट, जो है 1905 में ही बंगाल का पार्टीशन हो रहा है। तो during the period of Lord Curzon there will be the partition of Bengal, है ना। नेक्स्ट आफ्टर दैट अगर हम देखें तो लॉर्ड मिंटो सेकंड 1905 से 1910 के बीच में, लॉर्ड हार्डिंग सेकंड 1910 से 1960 16 के बीच में होगा। अब आप देखिए लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय की बात करें, फिर चेम्सफोर्ड 16 से ट्वेंटी वन के बीच में, लॉर्ड रीडिंग की अगर बात करें 21 से 26, लॉर्ड एल्गिन ट्वेंटी ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स से 1931, और ये लॉर्ड वेलिंगटन जो है ये 1931 से 1936, लॉर्ड लिनलिथगो 36 से 43, लॉर्ड वेवल इन्हीं की टाइम पीरियड में वेवल प्लान आएगा, फिर लॉर्ड माउंटबेटन होंगे 1947 से 1948 के बीच में। तो ये एक टाइम पीरियड है, मैंने कुछ जल्दबाजी में आपको चीज़ें बताई हैं, तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी कि आप अगर इन टाइम पीरियड को, टेन्योर को अगर आप ज़्यादा नहीं 10 से 15 बार आप इसको रिवाइज कर जाइए तो ये होता है कि ना आप जब बार बार चीज़ों को पढ़ते हैं तो डेट कहीं ना कहीं दिमाग में घूमता है, और जब आप एग्ज़ाम में जाते हैं तो चीज़ें करके जाते हैं, ठीक है, कर लेते हैं। तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगी। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। थैंक्स।